हेलो एवरीवन, आज डेट है सेकेंड ऑफ February 2022 और indian express newspaper analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम indian express newspaper की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PSC and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि दाफला हिल्स को जाकर के आपको सबसे पहले मैप में व्यू करना है और फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था किरीबाती नेशन को लेकर के, तो किरीबाती नेशन को अगर हम मैप में व्यू करें तो आप सभी को पता होगा कि सेंट्रल पैसिफिक ओशन में किरीबाती नेशन जो है एज ए आइलैंड कंट्री के रूप में सिचुएटेड है। यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि किरीबाती जो नेशन है वहाँ से इक्वेटर लाइन पास होती है। तो आपको ये करना है कि जो पूरे ग्लोबली लेवल पर इक्वेटर लाइन कहाँ कहाँ से पास होती है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पर और अदर जो स्मॉल आइलैंड कंट्री हैं उनके नेम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि सामोआ, टोंगा कंट्री है, कुक, कुक आइलैंड्स हैं यहाँ पर। ये जो सोलोमन आइलैंड्स हैं यहाँ पर, यहाँ पर ये जो टोंगा कंट्री है वो प्रेजेंट टाइम में न्यूज़ में रही, आपने भी इसको व्यू किया होगा, स्टडी भी की होगी कि यहाँ पर अंडर सी एक वोल्केनिक इरप्शन देखने को मिला, जिसकी वजह से ये जितने भी आइलैंड कंट्री है और यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का जो कोस्टल एरिया है वहाँ पर भी एक तरीके से सी थ्रेट देखने को मिला, सी वेव थ्रेट देखने को मिला। अब इसके अलावा ये जो स्मॉल आइलैंड कंट्रीज़ हैं वो वैसे भी न्यूज़ में रहते हैं क्योंकि क्लाइमेट चेंज की वजह से जैसे जैसे हमारी अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज़ होता जा रहा है, जो हमारा सी लेवल है वो इंक्रीज़ होता जा रहा है, जिसकी वजह से इन ये हमेशा जब भी कोई क्लाइमेट चेंज को लेकर के या क्लाइमेट को लेकर के कोई डिस्कशन होता है तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट फोकस इसी पे किया जाता है कि जो यहाँ पर स्मॉल आइलैंड जो कंट्रीज़ हैं उनको भी पीस के साथ रहना, स्टेबिलिटी के साथ रहना उनका एक इंपॉर्टेंट राइट है, तो उसको प्रोटेक्ट करना उन सारी कंट्रीज़ की जिम्मेदारी है, जिसकी वजह से एमिशन ज़्यादा से ज़्यादा हो रहा है। तो ये भी मेजर कंसर्न है जिसकी वजह से स्मॉल आइलैंड कंट्रीज़ काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं। indian express newspaper का अगर हम डिस्कशन करें तो सबसे इंपॉर्टेंट बात कल फर्स्ट, फर्स्ट ऑफ February थी और कल हमारा जो सेंट्रल बजट है, यूनियन बजट जो है, उसको हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन के द्वारा हमारे पार्लियामेंट में रखा गया। यहाँ पर यह आज का जो indian express है, चाहे आप द हिंदू देख लो, चाहे कोई भी newspaper को आप उठा करके देख लो, आज कंप्लीट newspaper जो है वो लगभग बजट को फोकस्ड है, बजट के ऊपर डेडिकेटेड है, बजट के बारे में उसमें बातें की गई हैं। अब यहाँ पर कंप्लीटली जो बजट में क्या-क्या डिस्कशन हुआ, किस तरीके से उन्होंने स्पीच दिया, उसको बारे में यहाँ पर किस सेक्टर के बारे में, मान लो हेल्थ सेक्टर के बारे में किसी पेज पर बता रखा है, सोशल सेक्टर के बारे में किसी पेज पर बता रखा है, एक्सपेंडिचर के बारे में किसी सेक्टर के बारे में बता रखा है, किसी पेज पर बता रखा है। तो इस तरीके से कंप्लीट जो newspaper है, चाहे आप एडिटोरियल देख लीजिए, चाहे आप explain page देख लीजिए, सभी जगह जो है वो बजट के बारे में डिस्कशन कर रखा है। तो हम कंप्लीट बजट को, उसमें क्या-क्या उसकी की हाईलाइट्स है उसको अभी हम डिस्कस कर लेते हैं। फिर हम एडिटोरियल पेज पर कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल आए हैं जहाँ पर बताया गया है कि कहाँ पर कुछ कमी रखी गई है। वैसे तो बजट को लेकर के लगभग 15 टू 20 डेज तक रेगुलर आपको एडिटोरियल में कोई ना कोई आर्टिकल देखने को मिलेगा जो बजट के हर अदर अदर एरियाज को डिस्कशन करेंगे। तो इसके थ्रू जो भी इंपॉर्टेंट नई नई स्कीम है वो हमारे याद हो जाएंगी। आपको क्या करना है, आपका वर्क इतना है, या तो आपने फ-, कल जो बजट स्पीच था वो सुन लिया होगा और नहीं सुना है तो आपको जाकर के सुनना चाहिए ताकि आपको जो क्लेरिफिकेशन है वो हो पाए। उसके बाद में जो यूनियन बजट का इंग्लिश वर्जन और अगर आपको हिंदी वर्जन में चाहिए तो हम आप कमेंट कर सकते हैं, फिर डायरेक्ट जा करके आप गवर्नमेंट साइट से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और उसको हमने Telegram चैनल पर अपलोड कर दिया है बजट स्पीच को। आपको जा करके एक बार पहले बजट की स्पीच को सुनना है, फिर उसके बाद में आप रीड कीजिए तो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो है वो आपके डेवलप हो जाएगी। फिर उसके बाद में रेगुलर जैसे जैसे बजट के जो भी स्पीच आएंगे, जो भी एडिटोरियल आएंगे, उनको हम रेगुलर जब डिस्कस करेंगे तो पता चल जाएगा कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अब ये नहीं करना है कि उसमें जितने भी डाटा दे रखे हैं कि हेल्थ सेक्टर में सत्तर हज़ार करोड़ खर्च किए जाएंगे, डाटा याद नहीं करने हैं। डाटा बहुत कम एग्जाम होते हैं जिसमें पूछे जाते हैं, ज़्यादातर बहुत सारी स्कीम के बारे में बताया जाता है, उन स्कीम को लेकर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं बजट में ज़्यादातर। या कुछ एरिया में, जैसे किसी स्पेसिफिक एरिया में वो कोई सेंटर खोल रहे हैं, जैसे टेलीमेडिसिन के लिए वो एक सेंटर खोलने की कि 23 हम टेलीमेडिसिन सेंटर बनाएंगे, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, और एक बेंगलुरु में हम एक स्पेसिफिक सेंटर बनाएंगे जो उसको एक तरीके से मेंटेन और रिव्यू करने की कोशिश करेगा। तो इस तरीके से जो जो इम्पोर्टेंट कहीं पर कोई इंस्टीट्यूट बना रहे हैं वो इम्पोर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा कोई नई स्कीम किसी सेक्टर में तो वो इम्पोर्टेंट हो जाती है। तो इस तरीके से आपको बजट को पढ़ना है और सुनना है। जो फैक्ट है, सत्तर हज़ार करोड़ वहाँ पे, एक लाख करोड़ वहाँ पे, पाँच हज़ार करोड़ वहाँ पे, ये जो फैक्ट्स हैं वो आपको याद नहीं करने हैं। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बजट की शुरुआत। बजट में जो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि हम जो है, इंडिया जो है वो 75 ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस में एंट्री कर चुका है। 25 ईयर के बाद में 90, सॉरी, 2047 में हम 100 ईयर्स कंप्लीट कर लेंगे हमारी इंडिपेंडेंस की। तो हमारा जो बजट है 2022 का, 23 का जो बजट है वो एक तरीके से इन 25 ईयर्स में, नेक्स्ट 25 ईयर्स जिनको उन्होंने अमृतकाल डिक्लेयर किया है, ये जो 25 साल आने वाले जो 25 साल है उसमें किस तरीके से इंडिया ग्रोथ करे कि जब 100 ईयर्स हम हमारी इंडिपेंडेंस के कंप्लीट करें तो इंडिया जो है वो एक कंप्लीट स्ट्रॉन्ग कंट्री के रूप में खड़ा रहे। तो ये बोला जा रहा है कि 2022-23 का जो बजट है उसी को ध्यान में रख कर के ये 25 साल में हम कैसे काम करेंगे और 100 ईयर्स के बाद में इंडिया कैसे स्ट्रॉन्ग होगा, उसी का एक ब्लूप्रिंट जो है वो इस बजट में शो करने की कोशिश की गई है।
यहाँ पर यहाँ पर जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने स्पेंड करने के ऊपर ज़्यादा फोकस किया है। जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट हो ताकि लोगों में एक तरीके से पेंडेमिक की वजह से जो एम्प्लॉयमेंट की काफ़ी ज़्यादा कमी आई है उसमें दोबारा से अपसर्ज देखने को मिलेगा। गवर्नमेंट का ये भी मानना है कि अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर में ज़्यादा स्पेंड करेंगे तो इससे क्या होगा, जो प्राइवेट सेक्टर में इन्वेस्टमेंट है वो ज़्यादा बढ़ेगा, बाहर से फॉरेन से जो इन्वेस्टमेंट है हमारी कंट्री में इंक्रीज़ होगा और हमारी कंट्री की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो बहुत जल्दी एक्सपेंड हो पाएगी, बहुत जल्दी इंक्रीज़ हो पाएगी। तो यहाँ पर बजट में शुरुआत में बताया गया है अमृतकाल के बारे में, फिर बताया गया है कि फोर पिलर्स के बेसिस पर इस बजट में वर्क किया जाएगा। सबसे पहले पीएम गति शक्ति, मतलब हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके अंडर काम किया जाएगा। और पीएम गति शक्ति में भी आपको पता है कि जो सेवन हमारे सेक्टर्स हैं, जैसे रोड्स के ऊपर, रेलवेज के ऊपर, opportunities, energy sorry roads, railways, airports, ports, airports हो गए, पोर्ट्स हो गए, मास ट्रांसपोर्ट हो गया, वाटरवेज हो गए, लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, इन सभी के ऊपर ये जो सेक्टर हैं इनमें फोकस किया जाएगा। यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट किया जाएगा ताकि जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। दूसरा, इंक्लूसिव डेवलपमेंट के ऊपर फोकस किया जाएगा। First PM Gati Shakti, second number पर इंक्लूसिव डेवलपमेंट, थर्ड नंबर पर है प्रोडक्टिविटी एनहेंसमेंट और फोर्थ नंबर पर है financing of investments, financing of investment. इन चार जो मेजर फोकस है इनके अकॉर्डिंग बजट में बताया गया है कि फोर पिलर्स हैं जो एक तरीके से हम हंड्रेड ईयर जब कंप्लीट करेंगे तो हमारे, हम इंडिया को एक स्ट्रॉन्ग कंट्री के रूप में डेवलप करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर बताया गया है बजट में सबसे पहले कि किस तरीके से जो सेवन सेक्टर हमने डिस्कस किए कि roads, railways, ports, airports, infrastructure, mass transport, waterways, इन सभी में अलग-अलग फिर बताया गया है कि रेलवे में हम कितनी जो ट्रेन है वो चलाएंगे, जो हमारा एक्सपेंड, जो हमारा एरिया है उनको कितना कवर करने के लिए हम कोशिश करेंगे, कितना ज़्यादा नेशनल हाईवेज़ है उनको हम डेवलप करेंगे। इसके अलावा ये भी बात बताई गई है कि मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क्स जो है वो डेवलप किए जाएंगे। दूसरा अगर हम बात करें तो रेलवेज़ की बात की गई है। रेलवेज़ में वन स्टेशन और वन प्रोडक्ट के ऊपर फोकस किया जाएगा ताकि वहाँ पर जो लोकल लोग हैं उनका जो भी प्रोडक्शन है वो डेवलप हो सके, उसको और ज़्यादा बूस्टअप मिल सके। इसके अलावा अगर हम बात करें तो वंदे भारत जो ट्रेन्स हैं, उन न्यू जनरेशन की जो वंदे भारत ट्रेन्स हैं वो और ज़्यादा इंक्लूड की जाएंगी ताकि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर हाई लेवल का डेवलप हो सके। इसके अलावा हंड्रेड पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल जो है वो मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक के हिसाब से डेवलप की जाएंगे। अब ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म है, जैसे वंदे भारत जो ट्रेन है वो इंपॉर्टेंट टर्म हो गई। इसके अलावा वन स्टेशन वन प्रोडक्ट, एक तरीके से जैसे हमारी गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि one nation one election, one nation one one card, इस सही तरीके से वन स्टेशन वन प्रोडक्ट, ये हमारे इंडिया को आत्मनिर्भर सेल्फ रिलायंट बनाने के लिए जो गवर्नमेंट का फोकस है उसके अकॉर्डिंग ये स्कीम लाने की गवर्नमेंट कोशिश कर रही है।
इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो हमारे पर्वतमाला है, माउंटेन्स हैं, वहाँ पर जो रोप वे हैं वो बनाने की कोशिश की जाएगी ताकि टूरिज्म सेक्टर इंक्रीज हो सके और जो माउंटेन्स हैं उन तक ईजिली हमारी रीच बन सके। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एग्रीकल्चर सेक्टर की फिर बात की जाती है। एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए ये बोला गया कि जो भी फार्मर्स हैं जो पैडी और वीट का प्रोडक्शन करते हैं उनको डायरेक्ट कैश भेजा जाएगा। अभी प्रेजेंट टाइम में आपने देखा कि फार्मर्स का प्रोटेस्ट भी चल रहा था और अभी थर्टी फर्स्ट जनवरी को फार्मर्स जब अपने प्रोटेस्ट से वापस अपने घर चले गए तो उन्होंने थर्टी फर्स्ट जनवरी को विश्वासघात डे के रूप में सेलिब्रेट किया है और उन्होंने ये बोला है कि गवर्नमेंट ने उनसे जो वादे किए थे वो कंप्लीट नहीं किए गए और उन्हीं वादों को कंप्लीट करने के लिए गवर्नमेंट ने जो भी उनको मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिए जाते हैं वो डायरेक्ट पेमेंट जो है उन फार्मर्स के अकाउंट में होगी। मतलब एक तरीके से थोड़ी बहुत उनको एक तरीके से ये कोशिश की गई है कि हाँ गवर्नमेंट जो है वो फार्मर्स के अकॉर्डिंग काम कर रही है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये बताया गया है कि देखो जो नाबार्ड है उसको भी फैसिलिटेट किया जाएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो फंड है वो जो फार्मर्स हैं उनको दिया जा सके। किसान ड्रोन्स सबसे इम्पोर्टेंट बात, इस बार जो हमारा बजट है उसमें फोकस किया गया है नई टेक्नोलॉजी के ऊपर, जैसे कि जो ड्रोन्स टेक्नोलॉजी है, अभी कुछ टाइम पहले हमने आर्टिकल भी इसको लेकर के डिस्कस किया था कि ड्रोन्स जो है उसका इंक्लूजन हर सेक्टर में होना चाहिए। तो यहाँ पर किसान ड्रोन्स का यूज़ करने की बात की गई है ताकि जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं उनका डिजिटलाइजेशन ईजिली हो पाए। इसके अलावा स्प्रेइंग ऑफ इंसेक्टिसाइड जो है, न्यूट्रिएंट्स को अगर आपको स्प्रे करना है फार्म, फार्म में तो अब तो भी आप इजीली काम कर पाओ। ओके, इसके अलावा इसमें बात की गई बजट में कि जो भी हम रिवर इंटरलिंकिंग की बात कर रहे हैं उसके ऊपर भी फोकस किया जाएगा और केन बेतवा जो प्रोजेक्ट है उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जाएगी। एमएसएमई सेक्टर की बात करें तो हमारे यहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग पोर्टल हैं, जैसे कि उद्यम पोर्टल हो गया, ई श्रम पोर्टल हो गया, एनसीएस हो गया, एस असीम हो गया, इन सभी को जोड़ करके एक साथ इंटरलिंक किया जाएगा ताकि जो प्रॉब्लम है उसको सोल्व किया जा सके। इसके अलावा अगर हम बात करें तो स्किल डेवलपमेंट की फिर बात आती है। स्किल डेवलपमेंट बहुत ज़रूरी है और सभी, सभी को पता है कि हमारे इंडिया में एम्प्लॉयमेंट की कमी हुई है, तो एम्प्लॉयमेंट को दोबारा से बूस्टअप करने के लिए हमारे यहाँ पर स्किल्ड लेबरर्स होने चाहिए ताकि फॉरेन में जाकर के भी ईजिली उनको एम्प्लॉयमेंट मिल सके। यहाँ पर अगर हम बात करें स्किल की तो स्किल के लिए एक डिजिटल इकोसिस्टम बनाया जाएगा और उसमें जो भी पर्सन है उसके अकॉर्डिंग फिर उसकी जो भी स्किल जो उसको दी जा सकती है, जैसे कि प्रेजेंट टाइम में जो भी पर्सन है उसको किस तरीके से आप स्किल करना है, उसकी री स्किल करनी है या फिर उसको जो और ज़्यादा स्किल्ड करना है, इन सभी बेसिस के ऊपर कि जो भी उनकी प्रेजेंट टाइम में जो भी उनका प्रेजेंट टाइम में फाउंडेशन है उसके अकॉर्डिंग उनको बूस्टअप करने की कोशिश की जाएगी और इसको लेकर के एक पोर्टल बनाया जाएगा।
अब बात आती है एजुकेशन की। एजुकेशन को भी आपको पता है कि कोविड के टाइम में एजुकेशन सेक्टर काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से डिक्रीज हुआ, क्योंकि स्कूल जो है वो लगभग दो साल से बंद है। हमने बहुत सारी रिपोर्ट्स को डिस्कस किया और उन रिपोर्ट्स में ये बात बोली गई कि देखो एजुकेशन जो सेक्टर है उसमें एक वास्ट गैप क्रिएट हुआ है, उसको फिल करने के लिए हमें कोशिश की जानी चाहिए। तो इसी के लिए गवर्नमेंट ने ये डिस्कस किया है कि देखो जब स्कूल बंद हुई तो ऑफलाइन मोड से जो एजुकेशन है वो ऑनलाइन मोड की तरफ आई, तो गवर्नमेंट ने ई एजुकेशन की तरफ अपने कुछ इनिशिएटिव स्टार्ट किए हैं। गवर्नमेंट ने बोला है कि one class one class one class one TV channel programme हम चलाएंगे और उसके बेसिस पर जो ई एजुकेशन है वो इजीली दी जा सकेगी। इसके अलावा जो वर्चुअल लैब्स हैं, स्किलिंग ई लैब्स जो हैं, इन सभी को भी शुरुआत करने की कोशिश करेंगे। जो कंटेंट है वो हमारे जो भी डिजिटल टीचर हैं उनके साथ में मिलकर के हम कंटेंट डेवलप करेंगे। तो इस तरीके से डिजिटल यूनिवर्सिटी, डिजिटल एजुकेशन के ऊपर फोकस करने की बात की गई है। अब बात आती है आंगनवाड़ी की। आप सभी को पता है कि कोविड के टाइम में ना सिर्फ स्कूल बंद रही, आंगनवाड़ीज भी बंद रही, जिसकी वजह से जो छोटे बच्चे या फिर महिलाएं, उनको लेकर के बहुत सारी ऐसी स्कीम जो हम इम्प्लीमेंट करते हैं ग्राउंड लेवल पर, वो अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं हो पाई। इसके लिए जो हमारी आंगनवाड़ी है उनको भी सक्षम बनाने के लिए कोशिश की गई है और इसके लिए मिशन शक्ति, इसके अलावा मिशन वात्सल्य, सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण 2.0, ये कुछ मिशन हैं जिनके थ्रू आंगनवाड़ी को भी सक्षम बनाने की बात की गई है। फिर बात आती है हर घर हर हर घर नल से जल, मतलब टैप वाटर कनेक्शन जो है उसको किस तरीके से पहुंचाया जाएगा उसके बारे बात की गई है। फिर हाउसेज की बात की गई है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सभी को हमें घर देने हैं। अब यहाँ पर हम भी हमने देखा कि जो एजुकेशन सेक्टर है उसमें अगर हम देखें तो जो हमारा बजट है उसमें फोकस किया गया है ज़्यादातर कि हम ये बना देंगे, ये बना देंगे, लेकिन कहीं भी ये फोकस नहीं किया गया कि जो गैप क्रिएट हुआ है एजुकेशन में, टू इयर्स का जो लॉस हुआ है हमारे स्टूडेंट्स को, उस गैप को आप कैसे फिल करोगे, किस तरीके से आपका जो ब्रिज है, इस तरीके के आप कुछ ब्रिज कोर्स बनाओगे ताकि जो गैप हुआ है, मतलब यहाँ जो स्टूडेंट थे प्री कोविड टाइम में थे, यहाँ स्टूडेंट स्टडी कर रहे थे और अब बीच में टू इयर्स के लिए स्कूल बंद रही और अभी प्रेजेंट टाइम में दोबारा से हर एरिया में स्कूल ओपन हो रही है, स्टेट्स में ओपन हो रही है स्कूल्स। तो यहाँ पर ये जो गैप हुआ है इसको लेकर के आप कैसे ब्रिज बनाओगे ताकि इसको कनेक्ट कर सको। भाई इसको आप एलिवेटेड ग्रुप बनाओगे, एलिवेटेड ब्रिज बनाओगे या फिर सिंपल ब्रिज बनाओगे, मतलब कैसे आपके कोर्स होंगे ताकि यहाँ पर जो आपकी लिटरेसी में, जो आपकी स्किल में, जो आपकी मैथमेटिक स्किल में, जो आपकी लर्निंग में जो गैप हुआ है उसको आप कैसे फिल करोगे। तो इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है बजट में। बजट में सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की बात की गई है। जो स्टूडेंट्स और टीचर के बीच में जो गैप हुआ है, जो स्टूडेंट्स, हमने ये देखा है कि कोविड के टाइम में बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके पास में बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं थे, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अपनी एजुकेशन छोड़ दी है, तो उन बच्चों को आप मेन स्ट्रीम में कैसे लेकर के आओगे, इसके बारे में बजट में कुछ भी डिस्कस नहीं किया गया है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए भी बोला गया है कि नॉर्थ ईस्ट रीजन में डेवलपमेंट और कनेक्टिविटी के लिए काम किया जाएगा। इसके अलावा सबको पता है कि हमारा बॉर्डर एरिया काफ़ी ज़्यादा परेशानी रहती है, कंसर्न रहते हैं और स्पेसिफिक प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो चाइना के साथ में काफ़ी ज़्यादा इशू है। तो यहाँ पर वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम लाने की कोशिश की जाएगी ताकि जो हमारे नॉर्दर्न बॉर्डर है वहाँ पर जो एरिया है वहाँ पर कुछ विलेजेस को डेवलप किया जाए और वहाँ की जो पॉपुलेशन है उनके साथ में डेवलपमेंट के साथ में कुछ ऐसा प्रोग्राम बनाया जाए ताकि हमारी जो बॉर्डर एरिया है वो सिक्योर हो सके। इसी तरीके की जो स्ट्रेटजी है वो अभी चाइना फोकस कर रहा है अपने बॉर्डर एरिया में, जहाँ पर चाइना के इंडिया के साथ में उसकी बॉर्डर मिलती है वहाँ पर विलेज डेवलप कर रहा है और ऐसा माना जाता है कि उन लोगों को एज ए आर्मी ट्रूप्स के रूप में डिप्लॉय किया जा रहा है ताकि वहाँ पर जब भी कुछ प्रॉब्लम हो तो उन लोगों का यूज़ किया जा सके एज ए आर्मी पर्सनल के रूप में और नॉर्मल वो डेवलप कर रहा है कि हम तो यहाँ पर गाँव डेवलप कर रहे हैं। ओके, तो इसी तरीके की स्ट्रेटजी जो है वो हमारा इंडिया भी डेवलप करने की कोशिश कर रहा है। बैंकिंग सेक्टर को ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे पोस्ट ऑफिसेज हैं उनको भी एक तरीके से कोर बैंकिंग सेक्टर के रूप में डेवलप करने की कोशिश करेगी हमारी गवर्नमेंट। इसके अलावा ई पासपोर्ट जो है उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। अर्बन प्लानिंग, अर्बन प्लानिंग के ऊपर हमारी जो गवर्नमेंट है वो फोकस करने की बात कर रही है। हालांकि हमें पता है कि हमारे यहाँ पर smart cities programme present time में चल रहा है, अमृत मिशन जो प्रोजेक्ट है वो चल रहा है, लेकिन उसके ऊपर बजट में कुछ भी नहीं बोला गया है। सिर्फ ये बोला गया है कि अर्बन प्लानिंग की कोशिश की जाएगी। लैंड रिकॉर्ड जो मैनेजमेंट है उसके लिए डिजिटल टेक्नोलॉजी का जो यूज़ किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कुछ ऐसी टास्क फोर्स बनाई जाएंगी, जो टास्क फोर्स है वो animation, visual effects and comic इन सभी को प्रमोशन करने का काम किया जाएगा ताकि इस सेक्टर में भी जो हमारी स्ट्रेंथ है उसको आगे लाया जाए। सिंपल लैंग्वेज में अगर हम समझें तो ये बोला गया है कि जहाँ जहाँ पर हमें वीकनेस दिखाई दे रही है उन सभी को हम प्रमोट करेंगे ताकि इंडिया जो है एक नए स्ट्रेंथ स्ट्रॉन्ग कंट्री के रूप में सामने आ सके। टेलीकॉम सेक्टर की बात की गई है कि टेलीकॉम सेक्टर में जल्द ही फाइव जी का जो ऑप्शन है वो जल्दी हम स्टार्ट करेंगे ताकि टेलीकम्युनिकेशन जो सेक्टर है उसको बूस्टअप मिल सके और बहुत सारे जो प्राइवेट टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज हैं उनको में भी ज़्यादा से ज़्यादा जब कंपटीशन होगा तो जो भी हमारे एक तरीके से कस्टमर्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन जो सुविधाएं हैं, बेनिफिट्स हैं वो मिलेंगे। इसके अलावा एक्सपोर्ट को प्रमोशन करने की बजट में बात की गई है कि हम कोशिश करेंगे कि इंडिया इतना ज़्यादा प्रोडक्शन करे, सरप्लस प्रोडक्शन, ताकि इजीली जो हमारा एक्सपोर्ट है उसको हम बढ़ा सकें। इसके लिए हम कुछ ऐसे सर्विसेज हब्स और एंटरप्राइजेज हब्स के रूप में इंडिया को डेवलप करने वाले हैं।
आत्मनिर्भरता इन डिफेंस की अगर हम बात करें तो अभी प्रेजेंट टाइम में इंडिया जो है वो अपने डिफेंस वेपन्स के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश करता है कि विदेश से, फॉरेन से, जैसे कि प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो रशिया और यूक्रेन के बीच में इश्यू चल रहा है। हमें पता है कि हम अपने डिफेंस वेपन के लिए बहुत ज़्यादा रिलाई करते हैं रशिया कंट्री के ऊपर। तो अगर हम रशिया के विपक्ष में जाकर के यूएस का साथ देते हैं तो रशिया हमारे एंटी हो जाएगा। इसके अलावा यूएस का साथ देते हैं, यूएस से भी हम बहुत सारे डिफेंस वेपन खरीदते हैं। तो इसके बेसिस पर इंडिया जो है वो कोशिश कर रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो डिफेंस वेपन है वो हम खुद डेवलप करें ताकि दूसरों के ऊपर जो हमारी डिपेंडेंसी है वो ख़त्म हो और इंडिया जो है वो आत्मनिर्भर कंट्री के रूप में आगे बढ़ सके। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एनर्जी ट्रांजिशन की बात की गई है कि किस तरीके से हम रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ आएंगे। टारगेट स्टार्ट किए गए हैं सोलर पावर के लिए। इसके अलावा ये भी इसके प्लस पॉइंट भी बताए गए हैं कि देखो जितना ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ आएंगे उतना ज़्यादा हमारे यहाँ पर एमिशन कम होगा। इसके अलावा यहाँ पर यह भी बोला गया है कि कुछ ग्रीन बॉन्ड्स रिलीज़ किए जाएंगे ताकि एक तरीके से क्या हो सके, जो हमारा हमने टारगेट लिया है 2070 तक हमारे यहाँ पर इंडिया में एक तरीके से हम जो नेट जीरो एमिशन टारगेट जो लेकर के आए हैं हम कोप 26 की मीटिंग में, अभी ग्लासगो में जो मीटिंग हुई उसमें हमने इस, इस इनिशिएटिव को, इस टारगेट को अचीव किया था। तो इस टारगेट को कंप्लीट करने के लिए हमें ग्रीन बॉन्ड्स रिलीज करने की बात की है और बात की है कि हम जल्दी से जल्दी जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसकी तरफ भी इन, अपने आप को इंक्रीज करेंगे। अब यहाँ पर बात आती है क्रिप्टो करेंसी की, डिजिटल जो करेंसीज हैं उनके बारे में, तो उनको ऊपर 30% टैक्स लगाने की गवर्नमेंट ने बात की है और आरबीआई जल्द जो है वो अपनी डिजिटल रुपी लेकर के आएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो बहुत सारे स्टेट्स को कुछ स्पेसिफिक फोकस करने की बात की गई है कि आपके यहाँ पर जो भी स्पेसिफिक कोई टर्म डेवलपमेंट है उसके लिए आप ज़्यादा फोकस कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अदर और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ओके, उन सभी में फोकस करने की गवर्नमेंट बात की गई है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो टैक्स में कोई भी छूट नहीं दी गई है मिडिल सेक्टर को लेकर के। इसके अलावा जो सोशल सेक्टर है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं किया गया है। तो एक बजट का हमने ओवरव्यू लिया है, आप बजट के स्पीच को ज़रूर सुनना, उससे आपके बहुत सारे जो क्लेरिफिकेशन है वो हो पाएंगे। और फिर भी अगर आपको नहीं है तो आप हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन में प्रेजेंट है, आपको उपलब्ध है, आपको प्रोवाइड करवा दिया गया है, तो आप उसको इजीली जा करके रीड कर सकते हो और समझ सकते हो कि बजट में। और इतना टाइम अगर आपके पास में अवेलेबल नहीं है तो आप क्या कर सकते हो कि बहुत सारी समरी आ जाती है, उन समरी को भी आप रीड कर सकते हो। बहुत सारी कोचिंग इंस्टीट्यूट अपनी समरी प्रोवाइड करवा देते हैं, उन समरी को भी आप रीड कर सकते हो। अब यहाँ पर कंप्लीट आर्टिकल जो, अ, indian express है, कंप्लीट newspaper, उसमें क्या है कि हर सेक्टर को लेकर के, जैसे किसी ने हर स्टेट के जो सीएम है उन्होंने बोला है अपनी तरफ से कि बजट में क्या-क्या है, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ हमारे लिए बजट इंपॉर्टेंट है जिसका हमने एक, एक ओवरव्यू ले लिया। अब यहाँ पर जो एडिटोरियल बेस पर एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। उसमें बताया गया है कि देखो कोविड के टाइम में हमारे इंडिया में सबसे प्रॉब्लम क्या हुई? प्रॉब्लम ये हुई कि हमें साफ पता चल गया कि भाई हमारे पास में इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है। हमने ये देखा कि कोविड की सब सेकेंड वेव आई तो ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से बहुत सारी डेथ हुई। हालांकि जो गवर्नमेंट है उन्होंने साफ ये भी बोला पार्लियामेंट में कि वो जो डेथ हुई थी वो गवर्नमेंट की वजह उससे ऑक्सीजन की कमी की वजह से नहीं हुई थी, लेकिन आपको भी पता होगा कि ऑक्सीजन की ही कमी की वजह से एक तरीके से वो डेथ देखने को मिली थी। तो यहाँ पर क्लियर बात समझ में आ गई थी कि हमारे इंडिया में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी काफ़ी ज़्यादा कमी हुई। इसकी वजह से ये जो आर्टिकल है, ये जो एडिटोरियल में जो आर्टिकल लिखा है वो हमारी फॉर्मर सेक्रेटरी रह चुकी हैं, हेल्थ सेक्रेटरी रह चुकी हैं, उन्होंने ये राइटर ये आर्टिकल लिखा है और उन्होंने ये बोला है कि देखो प्रेजेंट टाइम में हम कितना परेशान हुए, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी थी, लेकिन फिर भी ये जो प्रेजेंट टाइम का जो हमारा बजट रहा उसमें फोकस नहीं किया गया है हेल्थ सेक्टर को लेकर के कि हेल्थ सेक्टर को हम किस तरीके से डेवलप कर सकते हैं। यहाँ पर जो राइटर हैं के सुजाता राव, उन्होंने ये बोला है कि पेंडेमिक की लर्निंग से हमें सीखना चाहिए था कि हम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको इतना अच्छा डेवलप करें ताकि फोकस किया जा सके कि हमारे जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको हम सॉल्व कर सके और नेक्स्ट टाइम इस तरीके का जो पेंडेमिक है उसको, उन इशू को हम सॉल्व कर सकें। हमें क्या करना होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के साथ साथ में जो हमारे जो भी स्टाफ है, नर्सिंग स्टाफ देख लीजिए, डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी देख लीजिए, वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ानी होगी। हालांकि बजट में ये बात की गई है कि हमारे मेंटल हेल्थ बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ है कोविड के टाइम में, बहुत ज़्यादा जो स्ट्रेस है वो इंक्रीज़ हुआ है, तो इसके लिए मेंटल हेल्थ को ध्यान में रखते हुए हमारे बजट में ये बोला गया है कि हम कुछ इस, कुछ ऐसे सेंटर बनाएंगे और उन सेंटर के थ्रू टेलीमेडिसिन जो है मेंटल हेल्थ को लेकर के टेलीमेडिसिन के ऊपर फोकस करेंगे। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि देखो जो हमने पेंडेमिक से सीखा उसको हमें बजट में शो करना चाहिए था, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना चाहिए था ताकि इस तरीके के जो इश्यूज हैं उनको ईजिली हम सॉल्व कर सकें। तो ये आज के indian express newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए उन सारे ग्रुप्स में जिनमें आप जुड़े हुए हैं और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.